सभी साथियों को मेरा क्रांतिकारी जय भीम मिला सलाम। साथियों, मैं आज आप लोगों से बात करूंगा ताज की, बात करूंगा आज की, और बात करूंगा वो 15 लाख की, और बात करूंगा वो अच्छे दिन की, और बात करूंगा राम मंदिर की, और बात करूंगा बाबरी मस्जिद की। साथियों, आज मुद्दा है मेरे लिए राम मंदिर और बाबरी मस्जिद को लेकर। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि मुसलमान जो हैं वो कह रहे हैं कि वहाँ पे बाबरी मस्जिद बननी चाहिए अयोध्या में, और जो हिंदू समाज के लोग हैं वो कहते हैं कि राम मंदिर बनना चाहिए। चलिए मान लिए, लेकिन मुझे ये आप लोग बता दीजिए, चाहे वो हिंदू हुआ, चाहे वो मुसलमान हुआ, चाहे वो दलित हुआ, क्योंकि सबसे पहले तो वहाँ पे अगर जब वो वहाँ पर जब खुदाई हो रही थी तो गौतम बुद्ध जी की वहाँ पे प्रतिमा निकली थी, तो इस हिसाब से तो गौतम बुद्ध जी का वहाँ पे बनना चाहिए, लेकिन हमें नहीं चाहिए। आप लोग कह रहे हैं, मुसलमान भाई कह रहे हैं कि बाबरी मस्जिद बना दीजिए, और हिंदू भाई कह रहे हैं कि राम मंदिर बना दीजिए। चलिए कोई बात नहीं, बना लीजिए, लेकिन एक बात है, आप लोग के दिलों में और दिमाग में ये चीज़ नहीं आता कि वहाँ पर कोई विश्वविद्यालय बनाया जाए ताकि देश के बच्चों का, देश के जो हमारे बच्चे हैं उनका भविष्य बन बन सके। ये जो भी वो सांसद हुए, चाहे वो विधायक हुए, किसी को ये नहीं दिल में आता है। अगर राम मंदिर बन जाएगा तो उससे देश का क्या भला होगा, और उससे देश के जो बेरोजगार लोग हैं उसका क्या भला होगा, और उन, उन गरीब जो बच्चे हैं उनका क्या भला होगा। कुछ भला होने वाला? कुछ भी नहीं होने वाला। और अगर मस्जिद बन जाती है तो उससे भी किसी को क्या लाभ है। और अगर एक स्कूल खोल खुल जाता है वहाँ पर, कोई भी बढ़िया सा कॉलेज वहाँ पर खुलवाया जाए, विश्वविद्यालय वहाँ पर खुलवाया जाए, तो उससे देश के पता नहीं कितने बच्चों का भला होगा, कितने लोगों की भविष्य बनेगी। इसके बारे में ना माननीय योगी आदित्यनाथ जी सोच रहे हैं, ना माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी सोच रहे हैं। 29 तारीख को इसकी सुनवाई है, लेकिन इस चीज़ को टाला जा रहा है कि राम मंदिर बनेगा, बाबरी मस्जिद बनाया जाए। जब उस ना वहाँ पे राम मंदिर बनवाइए, ना ही बाबरी मस्जिद बनवाइए, कुछ भी मत बनवाइए। मेरे हिसाब से कि वहाँ पर या तो स्कूल बनवाया जाए या तो हॉस्पिटल बनवाया जाए, जिससे देश के लोगों का भला हो सके। किसी मंदिर में मत्था टेकने से, घंटा बजाने से किसी का भला नहीं होने वाला, चाहे वो मस्जिद हुआ चाहे वो मंदिर हुआ। अगर स्कूल बनता है, अगर हॉस्पिटल हो बनता है, तो चाहे वो गरीब हुआ चाहे वो अमीर हुआ, वो बढ़ चढ़कर हिस्सा लेगा। तो मैं माननीय प्रधानमंत्री जी से और माननीय योगी आदित्यनाथ जी से आप लोगों से निवेदन करता हूं कि इस सब चीज़ों को हटा दीजिए, और हटाने के बाद वहां पर कोई विश्वविद्यालय वहां पर खुलवाइए, हॉस्पिटल खुलवाइए, जिससे देश का हमारे भला हो सके। ये कि नहीं आप नाम चेंज करने में लग गए हैं, गाय को अपनी माता बोलने में लगे हैं। अच्छी बात है, किसी को सम्मान देना अच्छी बात होती है, लेकिन आज से जब साढ़े चार साल पहले माननीय प्रधानमंत्री जी बोले थे अच्छे दिन आएंगे, वो अच्छा दिन पता ही नहीं चला, साढ़े चार साल हो गए। बोले तो दो एक एक करोड़ क्या ना दो करोड़ नौकरी दे देंगे, दो करोड़ नौकरी भी नहीं पता चली कहाँ गई। पंद्रह पंद्रह लाख रुपए हर किसी के खाते में जाएगा, पंद्रह पंद्रह लाख रुपए वो गया कहाँ ये भी नहीं पता है। तो मेरे अपने भारतवासियों से मैं ये कह देना चाहता हूँ कि इस चीज़ को ध्यान में देते हुए आप लोग देखिए कि ये जो नेता है ये हमें आपस में ही लड़ाते हैं। अगर कोई नेता हुआ, वो आएगा, वो बोलेगा कि मैं चौबीस घंटे बिजली दूंगा, चौबीस घंटे बोल के चला जाएगा, दूसरा कोई आएगा उसको हटा देगा। अगर उसको हटाएगा नहीं तो अगले को मुद्दा नहीं मिलेगा, अगला चुनाव नहीं जीत पाएगा। तो इस चीज़ को हम लोगों को समझना चाहिए। हम लोगों को आपस में लड़ाया जाता है और कुर्सी जो होता है, जिम्मेदारी कुर्सी का, वो लोग पास जाते हैं। तो सभी साथियों से, मुसलमान भाइयों से और हिंदू भाइयों से, दलित भाइयों से, सभी लोगों से मेरा निवेदन है कि ये राम मंदिर, बाबरी मस्जिद और ये गौतम बुद्ध जी का वहाँ पे जो प्रतिमा लगवाने की बात हो रही है, इस चीज़ को आप लोग हटा दीजिए। हटाकर वहाँ पर कोई स्कूल खुलवाइए जिससे देश के बच्चों का और हर किसी मतलब आदर भी देश से आके पढ़ सकते हैं बच्चे, उसमें हर किसी का उसमें भला हो सके। देश के बच्चों का जो नौजवान है उन लोगों का भविष्य के बारे में सोचिए। मंदिर मस्जिद बनवाने से कुछ नहीं होता। तो मैं आप लोगों से ये कहने के लिए आया था और सभी भाइयों से और मैं अपनी बहनों से भी कहना चाहूँगा कि अगर आप लोग गाना गाते हो समाज के लिए तो आप मुझे अपना वीडियो दे सकते हो और मेरे चैनल पे आपका निःशुल्क पड़ेगा। और अगर आप समाज के लिए कोई अच्छी बात, अच्छी सीख अगर देना चाहते हो तो मेरे चैनल पे आपका निःशुल्क पड़ेगा। आप व्हाट्सअप नंबर अपना कमेंट में लिख के दे सकते हैं और आप लोग का जैसे मेरी वीडियो पढ़ते हैं वैसे आप लोग की भी वीडियो पढ़ते रहेंगे। आपके समाज का है ये चैनल, आप लोगों का चैनल है, आप लोग के प्यार दुलार आशीर्वाद से ये चैनल बना है। तो आप लोगों से ये कहने के लिए मैं आया था कि राम मंदिर और बाबरी मस्जिद को हटाइए, वहाँ पर कोई स्कूल या हॉस्पिटल बनवाइए। तो मैं ये कहने के लिए आया था। सभी साथियों को मेरा क्रांतिकारी जय भीम मिला सलाम। और साथियों, अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किए हो तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इसमें।